कि י तो चैपर नुम्बर 9 स्टार्ट करते हैं। और 9पी फर्स एक्सराइस की पहला पाट है। इस एक्सराइस में एक्षणी सिक्स पार्ट्स हैं। यह अधिकिय। इस के अंदर लोगेक्र फ़िच्ण पार्ट्स हैं। और उन में से कोई हम एक दो इंशाला आपके लिए अभी ट्राइ करते हैं ताकि आपको ये फर्स्ट क्वेस्टन असान हो जाए लेकिन इसमें पूछा क्या गया है पूछा उन्होंने ये है कि दो पॉइंट्स दिये वे और उन दोनों पॉइंट्स के दरमियान आपको डिस् आ रहे तो एक ये और ये बन गया. एक पॉइंट ये है, दूसरा आपके पास ये पॉइंट है. अब इस पॉइंट के उपर और इस पॉइंट इन दोनों पॉइंट के दरमियान डिस्टनस कितना है. तो डिस्टनस हमें बजाए इसके के यहां से जाके यहां पर घाना cumulative बलके नहीं हमें सिर्फ डिरेक्ट इसका डिस्टन्स चाहिए तो डिस्टन्स लेने के लिए आपको यहां से यहां ताइए मलब जैसे बाइ एर जो डिस्टन्स है वो चेक करना माँ बिल्कुल शॉर्ट जो डिस्टन्स है सबसे कम डिस्टन्स जो पड़ता हो आपको वो वो यह distance निकालना है actually और बिलकुल उसी तरह हमें यह दो points दिये हुए हैं और इसी तरह हर इस question के हर part के अंदर दो points दे हुए और उन दो points का distance find करना है वो कैसे है आपको यह पता है के हर point के अंदर यहां पे कोई एक x की value होती है और एक y की value है अगर यह पहला point हो और यह दूसरा point है अगर यह दूसरा point है तो यहां पे भी एक x की value होगी और एक y की value होगी suppose ही आपके पास पहला point है मैंने उसको नाम दे दिया a और first point के अंदर एक value x1 है और दूसरी y1 है x1 और y1 मैंने one subscribe में इसलिए डाला क्योंकि यह पहला point है और अगर यह दूसरा point मानो b है तो फिर यह second point हुआ तो यह x2 और y2 हो जाएगा अब लेकिन जो बताने वली बात है वो यह है बचे के हर point के अंदर दो values होती है एक x और एक y और पहली value जो दोनों point हर point के अंदर जो पहली value होगी उसे आप x से denote करते हो जो दूसरी value है वो y से denote होती है यह first point है उसका यह x और यह y यह second point है इसका यह x और यह y अगर आपको यह दो points दिये हैं और इन दोनों के दिम्यान आपको distance find करना है तो इसका short और sweet सा formula है और वो यह है d से denote करते हैं d equals to square root x2 minus x1 square plus y2 minus y1 square और यह square लेने के बाद इन दोनों को solve कीजिए और solve करने के बाद जो value आए आप उसका square root ले लीजिए तो यह आपके पास distance आ जाएगा अभी जैसे हमने यह एक part first part ही इसका लिखा है question number one का आपको नजर आरिये statement find distance between following pairs of points अब यह आपके पास एक pair of points है pair of points मतलब दो points है अब इनके दर्मियान आपको यहाँ से a point के अदर पता चल रहा है यह x1 है और यह y1 है इसी तरह यह second point है तो यह x2 और यह y2 अब x2 की value भी आपको पता चल गई x1 की value भी पता चल गई y1 की value भी पता चल गई और y2 की value भी पता चल गई आपको just यह formula यूज करना है और यह formula यूज करते वे आप इनके दर्मियान जो distance है वो निकाल सकते है बेहतर यह है कि आप पहले यह values लिख लीजिए side पे x1 equals to 9 y1 equals to 2 and x2 equals to 7 y2 equals to 2 using distance formula आप distance formula यूज कीजिए जो अभी हमने लिखा d equals to square root x2 minus x1 square plus y2 minus y1 whole square बटा यहाँ पे x2 की value आपको नजर आ रही है 7 है और x1 की value है 9 तो आप 7 minus 9 square लिजिए plus y2 की value आपको 2 नजर आ रही है और y1 की value भी 2 है तो 2 minus 2 इसका भी square लिजिए और square root वैसे ही डाला रहने दीजिए और आपके पास finally जो distance आ जाएगा अगर आप इसको solve करते है 7 minus 9 is equal to 2 और minus 2 होता है actually minus 2 का अगर आप square लेते हैं तो वो positive 4 होता है और फिर 2 minus 2 is equal to 0 तो यहाँ पे आप लिखिए 4 plus 0 और 4 plus 0 you better know is equal to 4 और 4 का square root जो है वो actually equal होता है 2 so distance is 2 तो इस answer इसका answer क्या हुआ D equals to 2 यह इन दोनों points के दर्मियान distance था बिलकुल इसी token के उपर इसके सारे के सारे parts हो जाएंगे part A to F A अभी हमने कर लिया लेकिन एक part इसमें D जो है वो थोड़ा सा दिखने में problematic है हम अभी आपके लिए वो भी करते हैं जैसे D point के अंदर आपके पास पहला point है हम उसको भी ऐसे ही solve करते हैं याद रखी यह सारे questions इसी तरह से ही हो जाएंगे अगर आपको यह distance formula याद है तो जो formula है x2 minus x1 whole square plus y2 minus 1 whole square और फिर इनका square root अभी यह D part के अंदर आपको जो point A दिया हुआ है वो है minus 4 square root 2 minus 4 and square root 2 और फिर दूसरा part जो है दूसरा point actually वो minus 4 है and minus 3 है अब बिलकुल उसी तरह यहाँ पर लिख लीजिए आपके पास x1 equals to minus 4 और y1 equals to square root 2 and x2 is equals to minus 4 and y2 is equals to minus 3 तो यहाँ पर भी वोई distance formula use कीजिए using distance formula d is equals to x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square अब इसमें नीचे statement दीजिए putting the values of x2, x1, y2, y1 आपके पास situation बन जाएगी कुछ इस तरह से x2 is equals to minus 4 यहाँ पर लिखे minus 4 यह minus और x1 की value भी है आपके पास minus 4 और इनका square plus y2 आपके पास है minus 3 फिर minus और y1 है आपके पास square root 2 और इसका भी square ले लिजिए सी तरह minus 4 minus 4 और भी minus times minus positive 4 और इसका square root है बिलकुली सी तरह से plus minus 3 minus square root 2 और इसका भी आपके पास square है अच्छा minus 4 minus minus 4 plus 4 equals to 0 और अगर यह 0 हो जाए 0 plus minus 3 minus square root 2 इसका whole square ऐसे ही रहा जगा थोड़ी है इसलिए मैं यहाँ पर जा रहा हूँ देखे अगर 0 में यह चीजा आप add करोगे तो यह यही रहेगा तो distance आपके पास actually आ गया square root minus 3 minus square root 2 minus 3 minus square root 2 इसका bracket square और इसका फिर square root भी है और यह आप जानते हैं कि square से square root क्या हो जाता है cancel square root से आप square cancel करेंगे तो minus 3 minus square root is the distance तो यह आपका answer होगा यह था आपका first question मूव करते हम second question की तरफ अच्छा यहां से आप जैसे यहां पर आजाते है जैसे यह 0 इसमे एड होने के बाद यह 0 खतम हो जाएगा minus 3 minus square root 2 perfect square यह यहां पर आपके पास आगए अच्छा अब एक काम आप यहां पर यह भी कर सकते हैं देखे तो आपको इन दोनों values में से minus common आता नजर आ रहा है तो अगर आप minus common लेते हैं तो पीछे आपके पास रह जाएगा 3 positive square root 2 और इसका square यह information बच गई so d is equals to अगर आप square इन दोनों का अलग अलग कीजिए तो यह minus का जब square करेंगे तो यह positive हो जाएगा minus minus multiply by minus equals to positive और उसके बाद यह रहागा आपके पास 3 plus square root 2 और इसका square अभी आप कहा किजिए square को square root से cancel कर दीजिए तो d is equal to 3 plus square root 2 बिल फर्ज अगर आप यहाँ पर यह minus common लेना भूल भी जाते हैं और common नहीं भी लेते और इसका answer आप minus 3 minus square root 2 लिख देते हैं तब भी answer बिलकुल ठीक होगा वो भी उसी तरह से ही इंपोर्ट उतना ही definite answer है जितना यह positive terms के अंदर definite answer है Thank you very much